इस वीडियो में गुणज और गुणनखंड दोनों बताया गया है, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें।
धीरू, पंकज और सोनू, ये सब भाई कह रहे हैं कि भैया हमें बहुत ही गहराई से समझाइए गुणनखंड। तो भाई साहब मैं आपको बता दूं कि आज मेरा मूड उतना अच्छा नहीं है यार, फिर भी समझ लो भाई। यहाँ पर समझो, कह रहा है गुणनखंड, और गुणनखंड को इंग्लिश में कहते हैं फैक्टर। ये सब आप सबको पता होगा। यहाँ पर आसानी से मैंने लिख रखा है, गौर कीजिए। किसी दी गई संख्या में जिस जिस संख्या से भाग लग सके उसे गुणनखंड कहा जाता है। गाइस यहाँ पर आप सबको दिख रहा है आठ, ये हमारा आठ दिया गया संख्या है। और यहाँ पर ये जो आपके सामने दिख रहे हैं, ये यहाँ पर एक, दो, चार और आठ। अगर हम ये सबसे अगर हम ये सबसे आठ में भाग लगाते हैं तो आठ हमारा पूरा पूरा कट जाएगा। मतलब कहा जाए कि एक, दो, चार और आठ, ये सभी संख्या से आठ हमारा पूरा पूरा खत्म यानी कट जाएगा। तो भाई साहब यही जो जो संख्या से हम आठ को पूरा पूरा काट रहे हैं, तो भाई साहब यही सब संख्या हमारे आठ के क्या हो गए, गुणनखंड। तो परिभाषा में यही लिखा हुआ है कि किसी दी गई संख्या में, तो किसी दी गई संख्या भाई साहब यहाँ पर आठ मैंने लिख रखा, ठीक है। और जिस जिस संख्या से, तो यहाँ पर ये जो संख्या दिख रहे हैं ये सब संख्या से भाग लग सकता है, वो भी पूरा पूरा कट जाएगा, खत्म हो जाएगा भाग लगाएंगे तो, तो उसे गुणनखंड कहा जाता है। तो भाई साहब ये जो संख्या आपको दिख रहे हैं ये सब संख्या आठ को पूरा पूरा काट देंगे, तो यही सब संख्या हमारे क्या है, गुणनखंड। आपको आया कि नहीं आया? अगर आपको नहीं आया हो तो यहाँ पर आप गौर कीजिए। आठ के जगह पर मैंने ले रखा है अब अठारह। अब यहाँ पर आप गौर कीजिए, अब आपसे पूछा जाएगा कि अठारह का गुणनखंड निकालिए, तो अब आप क्या कीजिएगा, तो आपको क्या करना है और देखना है कि सबसे पहले एक से अगर हम अठारह में भाग लगाते हैं तो क्या ये अठारह पूरा पूरा कट जाएगा? तो जी हाँ गाइस, अगर हम एक से भाग लगाते हैं अठारह में तो ये पूरा पूरा कट जाएगा, तो अठारह का गुणनखंड हमारा एक हो गया। अगर हम दो से लगाते हैं तो दो से भी पूरा पूरा ये कट जाएगा अठारह, तो जब दो से पूरा पूरा अठारह कट जाएगा तो दो भी हमारा अठारह का क्या हो गया, गुणनखंड। अगर हम तीन से लगाएंगे तो तीन से भी पूरा पूरा कट जाएगा, और चार से लगाएंगे तो नहीं कटेगा, पाँच से लगाएंगे तो नहीं कटेगा, और इसके बाद छः से लगाएंगे ना तो ये पूरा पूरा कट जाएगा। तो जिस जिस संख्या से पूरा पूरा कट जाएगा तो वही सब संख्या ही हमारे क्या कहलाएंगे, गुणनखंड।
तो यहाँ पर 18 को ये सब संख्या आसानी से काट सकते हैं, वो भी पूरा पूरा, ठीक है। तो यही सब संख्या हमारे क्या हो गए, 18 के गुणनखंड, ठीक है। आप कोई भी एग्जाम्पल ले सकते हैं, वो आप पर निर्भर करता है। तो मैंने एक और आसानी से ले रखा है, यहाँ पर आप सुन ही लीजिए और देख ही लीजिए। यहाँ पर अब 20 है, अब 20 का गुणनखंड क्या क्या हो जाएगा, तो 20 को हम एक से अगर 20 में अगर हम एक से भाग लगाते हैं तो भाई साहब ये भी पूरा पूरा कट जाएगा। 2 से लगाएंगे तो ये कट जाएगा, 3 से लगाएंगे तो नहीं कटेगा, आप सबको पता है। 4 से लगाएंगे तो ये पूरा पूरा कट जाएगा, 5 से लगाएंगे तो ये कट जाएगा, हाँ तो गाइस 5 से लगाएंगे तो कट जाएगा, और 6 से लगाएंगे तो नहीं कटेगा, 7 से भी लगाएंगे तो नहीं कटेगा, और 8 से भी नहीं कटेगा, 9 से भी नहीं कटेगा, 10 से कट जाएगा और 20 से कटेगा। तो जिस जिस संख्या से कट रहा है, मतलब यहाँ पर देख पा रहे हैं ये सब संख्या से आसानी से 20 हमारा ख़त्म हो जाएगा, यानी पूरा पूरा कट जाएगा भाग लगाएंगे तो। तो यही सब संख्या हमारे क्या हो जाएंगे, ये 20 के हो जाएंगे गुणनखंड। तो आप 20 के जगह पर कोई भी संख्या लेकर देखिए, हम उदाहरण में दे दे रहे हैं 40 और इसके बाद हम दे दे रहे हैं 60। ये सब आप मुझे कमेंट सेक्शन में बनाकर दिखाइएगा, ये सब का गुणनखंड किस तरह से निकाल सकते हैं। तो भाई साहब मैंने जो आपको बताया अभी अभी, जो मैंने अभी अभी आपको बताया, क्या आपको क्लियर रहा? अगर आपको क्लियर रहा हो, देख पा रहे हैं गुणज, ओके, और गुणज को इंग्लिश में कहते हैं मल्टीपल। यहाँ तक आप सबको क्लियर रहा होगा। यहाँ पर मैंने आगे क्या लिख रखा है, किसी संख्या का पहाड़ा उस संख्या का गुणज होता है। यहाँ पर आप गौर कीजिए, कह रहा है किसी संख्या का पहाड़ा, तो किसी संख्या का पहाड़ा में मैंने ले रखा है 5, तो 5 का पहाड़ा भाई साहब यहाँ पर 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50 और इससे आगे आप और ले सकते हैं। तो गाइज किसी संख्या का पहाड़ा उस संख्या का गुणज होता है। भाई साहब 5 का पहाड़ा ये सब आपको दिख रहे हैं, ठीक है, और यही सब, यही सब भाई साहब हमारे 5 के क्या हो जाएंगे, गुणज। भाई साहब आपको क्लियरली सुनाई पड़ रहा है या नहीं? गाइज किसी संख्या का पहाड़ा, तो 5 का पहाड़ा ये रहा, ये सब, और यही सब हमारे 5 के क्या हैं, गुणज होते हैं। अब आपसे पूछ दिया जाएगा कि 5 के गुणज कौन-कौन हो जाएंगे, तो 5 के गुणज आपके सामने 5 हो जाएगा, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55, 60, ये सब आप आसानी से ले सकते हैं। तो भाई साहब यहाँ तक आपको क्लियर रहा कि नहीं रहा? एक और हम एग्जाम्पल लेते हैं। गाइज मैंने यहाँ पर और लिख रखा है 2। अब 2 का पहाड़ा 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20।
गाइस यहाँ पर ये जो दिख रहे हैं आपको दो के पहाड़ा है और यही पहाड़ा ही हमारे दो के क्या हो जाएंगे, गुनज। तो भाई साहब आपसे पूछा जा सकता है कि दो के गुनज क्या हो जाएगा, तो आपको बस यही ख्याल रखना है कि जिसका गुनज पूछा जाएगा, मतलब दो के हम गुनज पूछे तो दो के पहाड़ा लिखा गया। अब अगर, अगर हम तीन के पूछ देंगे तो आप क्या कीजिएगा, आप तीन के पहाड़ा लिख दीजिए। जी हाँ साथियों, तीन के पूछेंगे तो तीन का पहाड़ा, चार के पूछेंगे तो चार का पहाड़ा, यानी जिस भी चीज़ के बारे में हम पूछेंगे उसका आप पहाड़ा लिख दीजिएगा। तो पहाड़ा ही उसका क्या कहलाता है, गुनज। तो गाइज क्या आपको गुनज के बारे में जानकारी प्राप्त हुआ? गाइज मेरी दी हुई जानकारी से अगर आपको कुछ भी सीख मिलता है तो भाई साहब बढ़िया है। Bye bye, take care, best of luck, बने रहिए और जुड़े रहिए।